नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. The health show में आज हम diabetes के बारे में बात करेंगे, क्योंकि diabetes बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है और हमारे लाइफस्टाइल के कारण लोगों को बहुत प्रॉब्लम आती है घर बैठे diabetes का सॉल्यूशन पाने में। तो आज हम Dr Deepak Kumar जी से जानेंगे कि आयुर्वेद के ऐसे कौन से नुस्खे हैं, कौन सी जड़ी बूटियां हैं जो diabetes के पेशेंट घर बैठे बैठे बना सकते हैं, खा सकते हैं और अपनी diabetes को कंट्रोल कर सकते हैं। सर, आपको मेरा प्रणाम।
प्रणाम भगवान।
सर, madhumeh से यानी diabetes के लिए आयुर्वेदिक नुस्खे और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां क्या-क्या हो सकती हैं, उससे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि ऐसे कौन-कौन से खाने हैं, यानी ऐसे कौन-कौन से फूड है या सब्जियां, फल या कोई भी चीज़ें जो diabetes के पेशेंट के लिए जहर के समान है।
यदि किसी पेशेंट को diabetes आ गई तो उसको सबसे पहले गेहूं को स्टॉप बंद करना चाहिए या गेहूं का सेवन कम करके उसमें मोटा अनाज हमको मिलाना चाहिए। रागी है, मक्का है, बाजरा है, जौ है, हमको यह मिला करके सेवन करना चाहिए। और मीठा और मिठाइयाँ इसमें जहर का काम करती हैं। हमको ऐसी चीज़ें नहीं खानी चाहिए जिसके सेवन से हमारा sugar लेवल बढ़े। जैसे गेहूं की फॉर्म कई है, मैदा बिल्कुल रिफाइंड फॉर्म है। यदि हम मैदे का सेवन करें तो उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत ज़्यादा है, तो sugar बहुत तेज़ी से बढ़ती है। और गेहूं का ही बनता है दलिया। दलिया हमारे को पाचन होने में काफ़ी समय लगता है, तो हमारा insulin लेवल उसको मेंटेन रखता है, हमको भूख भी लेट लगती है। तो यदि हम दलिया खाएं तो हमको बहुत लाभ होता है। हम दलिया सेवन करते रहें। बारीक आटा यानी कि मैदा हमको बिल्कुल त्याग करना चाहिए और भोजन में हमको सब्जियों की मात्रा ज़्यादा लेनी चाहिए। गेहूं के साथ रागी अगर हम पिसवा लें तो बहुत रह-, अच्छा रहता है। सर्दियों में हम रागी पिसवा लें और एक चना, बाकी सब मना। हम चने की रोटी खाएं या चना मिक्स करके लें तो हमको बहुत लाभ मिलता है, क्योंकि चने के अंदर प्रोटीन बहुत ज़्यादा है और जब diabetes होती है तो हमारा मास इंडेक्स कम होने लगता है और फैट इंडेक्स आपने देखा होगा जो डायबिटिक लोग होते हैं उनका पेट बहुत बड़ा रहता है या शरीर बहुत भारी हो जाता है, वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि उनको भूख अनाप शनाप लगती है। उस भूख को शमन करने के लिए उनको ज़्यादा खाना पड़ता है। तो यदि हम चना मिलाकर सेवन करें तो हमको बहुत लाभ मिलता है और कहीं भी हमारा फैट इंडेक्स नहीं बढ़ता।
और सर चावल?
चावल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स थोड़ा ज़्यादा है। चावल में यदि हम ब्राउन राइस लें तो हमको लाभ मिलता है, इतनी हानि नहीं मिलती। तो चावल हमको कम से कम लेना चाहिए और यदि चावल लेने का बहुत शौक है तो एक कटोरी से ज़्यादा ना लें और उसका मांड उतार करके लें।
अच्छा, मांड उतार के वो भी एक कटोरी, वरना ना ले, और कोशिश करेंगे छोड़ ही दे।
जी
सर, ये तो चीज़ें हो गई क्या नहीं खाना चाहिए, लेकिन अब हम आपको मेन ये बताएंगे सर, मेन ये बताइए कौन-कौन से आयुर्वेदिक नुस्खे हैं या आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हैं जो diabetes का पेशेंट इजीली बना सकता है, इजीली खा सकता है, ताकि उसका diabetes कंट्रोल रहे।
हिमांशु जी, अभी मैंने रोटी के बारे में बताया।
जी।
ऐसे पेशेंट को सब्जियों का सेवन ज़्यादा करना चाहिए। रोटी एक कम खाएं, सब्जियों की मात्रा बढ़ा दें और चावल, मीठा मिठाइयाँ बिल्कुल बंद कर दें। और साथ में हमको मीठे फल, जो बहुत मीठे फल होते हैं, उनसे भी बचना चाहिए। आयुर्वेद के हिसाब से मीठे को मारता है कड़वा।
हम्म।
इसकी जितनी भी दवाइयाँ हैं वह कटु वर्ग की हैं, चाहे वो गिलोय हो, नीम हो, शियात्रा हो, शिलाजीत हो, करेला हो, जामुन हो, गुड़मार हो, पनीर डोडा हो, मेथी हो। हमको इन चीज़ों को अपने व्यवहार में लेना चाहिए। जिन लोगों को diabetes बहुत रहती है तो वह एक चम्मच मेथी रात को भिगो लें और प्रातःकाल उस मेथी को निगल लें या चबा लें, ऊपर से वही पानी पी लें, तो उसमें भी हमको बहुत लाभ मिलता है। साथ ही साथ इस बीमारी में हमको कम से कम आधा घंटा अपने शरीर को ज़रूर देना चाहिए। एक्सरसाइज करें या घूमें। और मीठे को मारता है कड़वा, जैसे मैंने अभी बताया। एक आयुर्वेद में कहावत भी है, लाल टमाटर लीजिए खीरा सहित सने, संग करेला जूस हो दूर हो madhumeh. यदि हम खीरा, टमाटर और जामुन का रस या करेले का रस हम लेते रहें तो sugar में बहुत लाभ मिलता है। आपने देखा होगा कि सदाबहार एक फूल ऐसा होता है जो 12 महीने खिलता है, लाल लाल सफ़ेद से छोटे से फूल उसमें आते हैं। उसका नाम सदाबहार इसीलिए है क्योंकि 30 के 30 दिन 12 महीने वो खिलता है। सात फूल लीजिए सुंदर सदाबहार, madhumeh का भी नाश हो जीवन से हो प्यार। तो हमको प्रातःकाल यदि उसकी पत्तियां या फूल जो मिल जाए, सात पत्ती या सात फूल हम उसको चबा के निकल लें तो madhumeh यानी कि diabetes में हमको बहुत लाभ मिलता है। इसी प्रकार पनीर डोडा किसी भी पंसारी से आप ले लें, थोड़ा सा पनीर डोडा आप रात को पानी में भिगो लें, उसका पानी प्रातःकाल सेवन करें तो आपको इस बीमारी में भी तब भी बहुत लाभ मिलेगा। सब्जियों में करेला, करेला इस बीमारी की बहुत अच्छी दवा है। हमको करेले का सेवन ज़्यादा करना चाहिए, उसमें घी चिकनाई कम से कम हो और साथ में जब जामुन आए, हमको जामुन जितनी खा सकते हैं उतनी जामुन खाएं और उसकी गुठली रख लें, उसको गुठली को सुखा करके हम चूर्ण बना लें और एक एक चम्मच उस चूर्ण को दिन में दो बार लें तो हमको बहुत लाभ मिलता है।
सर आपने पनीर डोडा कहा, तो इसको आपने किस तरीके से खाना है इसको और कितनी क्वांटिटी में पानी?
ये डिपेंड करता है कि आदमी की उम्र और आदमी की sugar लेवल कितना है।
जी।
एक चम्मच के लगभग पनीर डोडा रात को पानी में, एक गिलास पानी में भिगो लें और प्रातःकाल उस पानी को सेवन कर लें।
जी।
इसी प्रकार एक आपने देखा होगा एक विजयसार की लकड़ी होती है, उसके लोग मार्केट में गिलास भी बेचते हैं।
जी।
रात को यदि आप उसमें पानी भर दें तो सुबह उसका पानी बिल्कुल पीला हो जाता है। वह पानी भी हमको बहुत लाभ देता है।
सर आपने करेला बताया था, वैसे तो हर इंसान को करेला पसंद नहीं आता और ज़्यादातर लोगों तो लोग तो इसे देख के नाक चढ़ा लेते हैं क्योंकि कड़वा होता है।
लेकिन कर, करेला इतना कड़वा है कि अगर हम इसे ज़्यादा सेवन कर लेंगे इसका जूस, तो sugar लेवल को बहुत तेज़ी से डाउन कर देगा। जब sugar लेवल डाउन हो जाएगा तो हो सकता है हमें चक्कर आने लगे। तो किस क्वांटिटी में करेला खाना ठीक रहेगा या करेले का जूस कितना कि हमें sugar भी कंट्रोल रहे और हमारा sugar डाउन भी ना हो और प्रॉब्लम भी ना हो?
हिमांशु जी, अक्सर मैं एक बात कहता हूँ, दुनिया का सबसे अच्छा डॉक्टर आदमी खुद है।
जी।
उसको मालूम है क्या उसके अनुकूल है, क्या प्रतिकूल है। जूस उसकी जितनी शरीर की कैपेसिटी हो उस हिसाब से ले, नंबर एक। नंबर दो, आधी कटोरी जूस सफिशिएंट है। कई लोग बहुत से गठिया से या दर्दों से परेशान होते हैं, तो ऐसी स्थिति में इस जूस को गर्म करके लेना चाहिए। ठंडा लेंगे तो दर्द बढ़ने की बहुत चांस रहते हैं, तो जूस को हमेशा गर्म करके सेवन करना चाहिए जी।
हल्का गुनगुना।
और ये उसकी कैपेसिटी के ऊपर है कि उसको कितनी sugar है, कितना लेना है। आधी कटोरी मेरे हिसाब से सफिशिएंट है।
सर कितना खाना चाहिए एक पेशेंट को अगर कोई diabetes वाला है? क्योंकि बॉडी की डाइट तो सबकी अलग अलग होती है, लेकिन फिर फिर भी ऑन एवरेज वो कितना खाए कि प्रॉब्लम ना हो?
हिमांशु जी, एक चीज़ को यदि हम लगातार सेवन करते रहें तो थोड़े समय में हमारा मन उससे उबने लगता है।
वो लगता है।
तो हमको ये करना चाहिए कि सब्जियां हम दो तीन बना लें, कभी कोई सब्जी के साथ करेला ले लिया, कभी किसी और सब्जी के साथ, तो हमारा स्वाद भी बना रहता है और हमको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती।
और कहते हैं कि diabetes के पेशेंट को सैलेड का यानी सलाद का ज़्यादा सेवन करना चाहिए।
सलाद के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स बहुत कम है, तो जिन चीज़ों में कार्बोहाइड्रेट्स या मीठा ज़्यादा हो उन चीज़ों से हमको बचना चाहिए।
जी।
और मैंने अभी आपसे कहा भी था कि रोटी हम एक कम कर दें, चावल बंद कर दें, सब्जियों की मात्रा बढ़ा लें, सलाद की मात्रा बढ़ा लें, तो उससे हमारे शरीर में कमजोरी नहीं आती। आपने देखा होगा बहुत से लोग डाइटिंग करते हैं, डाइटिंग करने में वो अक्सर अपना पाचन तंत्र खराब कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा जब हमको भूख लगती है और उसके बाद कुछ खाते हैं तो हमारे शरीर में कैलोरी बर्न्स तो नहीं होती, लेकिन कई बार वेट बहुत अनियंत्रित होकर बढ़ने लगता है। हमको ख़ास तौर से डायबिटिक पेशेंट को थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा खाना चाहिए। और अक्सर कई बार जब बहुत ज़्यादा भूख लगती है, यदि पेशेंट चना खा ले तो उसको लाभ मिलता है। तो थोड़ा थोड़ा चना यदि हम नियमित रूप से थोड़ी थोड़ी देर में ले लें, दिन में दो तीन बार, तो हमारे शरीर के अंदर फाइबर भी चला गया, प्रोटीन की मात्रा भी पूरी हो गई और हमारा पेट भी साफ रहा, शरीर में बल भंडार होने लगता है।
जी।
अक्सर sugar में कमजोरी बहुत आती है, तो इस तरह की डाइट हमको लाभ देती है।
मतलब अगर आपकी इस इन बातों का सार निकाला जाए तो चावल कम कर दीजिए, गेहूं कम कर दीजिए, मोटा अनाज का सेवन करना है, सलाद ज़्यादा, और जो ज़्यादा मीठे फल होते हैं कोशिश करें कि उनको छोड़ दें और बाकी फल खा सकते हैं।
बढ़ा दीजिए जी।
सब्जियां सभी निर्दोष है तो सभी सब्जियों का तो सेवन कर सकते हैं।
और इसके अलावा जो आपने आयुर्वेदिक नुस्खे बताए उनको भी अपना सकते हैं, तो इससे बहुत रिलीफ मिलेगा एक diabetes के पेशेंट को। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज के टाइम पे एक और डाइट बहुत फेमस हो रही है जिसे मिलेट्स बोलते हैं। तो ये मिलेट्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं diabetes के पेशेंट के लिए, हमारी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए। लेकिन धन्यवाद सर आपका कि आपने हमें इतना कुछ बताया diabetes के नुस्खे जो हम घर बैठे बैठे आसानी से फॉलो कर सकते हैं। अगली वीडियो में हम आपको सर के साथ बताएंगे कि diabetes के पेशेंट को शिलाजीत कैसे फ़ायदा पहुंचा सकती है, क्योंकि सर शिलाजीत के भी बहुत फ़ायदे हैं diabetes में। तो अगली वीडियो में हम आपको शिलाजीत के diabetes के पेशेंट के लिए फ़ायदे बताएंगे। लेकिन आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपके जो भी क्वेश्चन है आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से आपको उनके सॉल्यूशन देने का। धन्यवाद, धन्यवाद सर।
प्रणाम भगवान।